बबीता जी, स्वागत है आपका नमस्ते जी नमस्ते मैम जी बताइए इस बहु की दवाई तो हमारी चल रही है बहु को मानसिक रोग है तो उसकी दवाई तो हम पाच्चे मैन से मंगा रहे हैं तो क्या कहते हैं अभी इस बार आई है एम केर अभी कितना फाइदा है बच्ची को पहले से तो फाइदा है सर लेकिन हम चाहते अच्छी हो जाए हमारे घर में प्राप्लम हो जाती है बहुत परिसान है जरूर अच्छी हो जाएगी जरूर अच्छी हो जाएगी और दूसरा कोश्चन दूसरे कॉश्चन हमारी एक नाता ने ग्याराजाल की उतको ट्राइफाइड हो गया दी ठीक है और और कोई सवाद आप रोही है नहीं पूसरा मावा वही है हम तुके खा रहा हैं दवाई अपनी तो हम ठीक है हमें जयतुन के नमक से भी बहुत फायदा हुगा हमको बाबा चीर्ती हमको बहुत ज्यादा परिशान थे हम तो हमें बहुत ज्यादा फायदा हो गया इस समयं सतर पर्सेंट हो गया है चीक चीक है बहुत शुक्रिया अच्छा देखी यह जो बहु है आप उसके लिए बहुत परिशान है गर-घर की कहानिय है कि डिप्रेशन हो जाता है दिवागी बीमारी हो जाती है और कुछ घरेलू माहौल ऐसा होता है हमें जिसको भी किसी के घर में ये डिप्रेशन हो है। यह बहुत अच्छा इलाज है देकि फाइदा तो हो यह हो रहा है। देरे हो रहा है। लेकिन यह तारीर जो है दौबा से भी अच्छा काम करती है। कोई भी बात अगर उसने खाना बनाया एक मिसाल दे रहा हूं और उसे में नमा थोड़ा सा नमक और अच्छा कम डालते ना तो और अच्छा लगता ऐसे करते हैं तारीफ उसकी बुराई भी गिनवा दी और उसकी तारीफ भी कर दी मुझे अगर कहीं ऐसा होता है तो मैं कहता हूं कि बहुत यह अच्छा खाना ला जवाब ऐसा खाना आज तक निखाया और फिर बाद में जब वो खुश हो जाता है तो कहता हूं कि थोड़ा सा नमक कम होता तो बहुत अच्छा था ऐसी हर चीज़ में यह तरीका है किसी का दिल जीतने का सब तारीफ किया करें यह दवाओं से भी अच्छी दवा है और यह जो दवाएं दे रहें जिससे फाइदा उनके पेट में जाना चाहिए कैसे जाएगा आप जाने पाउडर के रूप में खाएं या साबुत धनिये को उबाल के उसका पानी पिला दे और यह बहुत अच्छे एक राव मेटेरिल धनिया तो सब इस्तमाल ही करते हैं और अपने सबजी सालन में भी ज्यादा डाला करे धनिया जिस घर में यह प्राबलम हो धनिये का इस्तमाल हूब होना चाहिए तो यह बहु का इलाज और क्या सब्सक्राइब नाति ने 11 साल के टाइफाइड हो गया है हाँ टाइफाइड का साथ से 15 दिन इलाज होता है और वो करते रहें डॉक्टर का इलाज सबसे अच्छा है इसमें और यह जो धनिया है ना धनिया आदा चमच धनिया और एक चुटकी नमक जैतुन दो गिलास पानी मिलाकर इसको रोज पिलाया करें एक बार बस तो यह बहुत रहात देता है जैसे आपको फाइदा हुआ ऐसी उसको फाइदा हुआ लेकिन वह इलाज छोड़े न बस बागी फीटबेक कॉल थी हकीम साब के इनको फाइदा हुआ है तो बहुत बहुत शुकरिया बबीता जी हमारे साथ जुड़ने के लिए मैम आप बहुत जादा परेशान है अपनी बहु को लेके लेकिन आपको देखिए जैसे हिमत होसला आपने अभी तक बरकरार रख करता उसे बरकरार रखें क्योंकि कोशिश करने वालों की हार बिलकुल नहीं होती है और आपने लगतार उन उसको का इस्तमाल किया है जो आपने हकीम सहाब से जाने थे आप ठीक हो रही है और आपके नातिन भी बहुत अच्छे हो जाएंगे तो मैम आप हिम्मत बिलकुल म नमस्कार ठीक साहद जेहिं सौागत है गयतरी जी का गयतरी मंतर तो बहुत मशूर है बता इगा सवाल मेरे इसले करें अंदर मीरे किसाब तक बहुत जलन है और बार-बार हो ता है मेरे केसिम इरे उमर है क्था इस फोब मैं जलन आपको पेरो में है नहीं पेट में जलन है जीज़ लेकर के पेट किसाब तक बहुत जलन है और जवाब खाती हूं तो कोई है तो नहीं करता है और एक स्वाल आप मेरा जब मैं कोई किताब पहती हूं तो मेरा स्वार बहुत जुछता है बड़ने पाती हूं अवेक स्वाल और है एक मेरे घर में आदमी है वो तीन महीं में तक गौन मोरिंगा खाये तो उनके बाल अच्छे रहे और फिर उनके बाल भड़ने लगे है उनके लिए दवा बताईए और यहीं इसना स्वाल कोई में ठीक है देखे, अगर यह पएट की तकलीफ है, तो आप एक तो अरंडी का तेल समझते हूँगे, गहाँ वोग्हों में कहते हैं अरंडी का तेल, और अंग्लिस में कहते हैं कास्टाल आइल, हर मेड़िद कास्टो पे मिलती है, सो दो सो एम्यल की सीशी ले ले और एक चमच ये तेल पी ले फिका होता है ज़रा गाड़ा बहुत होता है और एक गरम गरम पानी ये चाय पी लें जिनमें एक बारी कर लिया करें और सौफ सौट जीरा अजवाइन धनिया मेथी च्छे चीजें हूप बारीक पाउडर बनाकर रखें और सो सो गरम लेके सौफ सौट जीरा अजवाइन धनिया मेथी च्छे चीजें हूप बारीक पाउडर बना ले सो सो गरम लेके मेथी का दाना और ये आदा चमच खाएं और ये एक चमच जो कैस्टॉल आइल मैंने बता है उसके साथ ले और उसके आदा गड़ते बाद एक चुटकी नमक जैतून दो गिलास पानी में मिला कर पी लिया करें आपके पेट के लिए बहुत अच्छा नस्खा है ये जी सर जो दुखता है हकीम साथ और देके सर किसी का भी दुखता हो ये चक्कर आते हो ये इलाज करें देखिए ये हमारे जो सर की मरम मत समझ लिजए ये और सरवाइकल होता है एक चली यहां नसे दब जाती है गर्दन में तो वो नसे ऐसे हम लेट के पढ़ते हैं अक्सर तो लोट पढ़ता है यहां पर और पिर हमारा सर दुखने लगता है अगर आँखें कमजोर हों तो पढ़ने से दर् होता है दिमाग में आँखें कमजोर हों तो आखों का इलाज करा है यह चश्मी बनवाए और यह एक्सरसाइस किया करें रोजारत तीर मिनिट आपको फायदा मुम्कीन है अगले कॉलर है राजविंदर जी स्वागत है आपका नमस्कार मैडम जी नमस्कार सर कहां से बात कर रहे हैं मैं तिट्टी से बॉल रहा हूं मैडम आपका सवाल है सवाल हाकीम साब को पहले तो नमस्कार स्वागत है आपका जाहिद हाकीम साब मैंने कौन सिया खाया था मेरे उप्रों में दर्द था दो में दो डबे खा चुका तो दर्द तो बहुत कम हो गया था लेकिन अभी भी तरह हलका अंदर की साइड में दर्द है तो उसको मैं क्या और कौन सिया और खाऊं क्या करूं ठीके ठीके और कोई सवाल आपका राजिद्द जी अब फिलाल तो यही सवाल है जी एक दर्द बिल्कुल जा नहीं रहा थोड़ा थोड़ा कंदों में भी दर्द है ठीके ठीके अच्छे देखिए वेस्टन ट्वालेट इस्तमाल ले कर रहे हों तो वो करें नहीं है तो ल लग रहे हैं बहुत वेस्टन ट्वालेट आपके हां होगा और ऐसे बैठें और यह एक्सरसाइज तीन मिनिट रोजाना करें एक साथ नहीं कर पाएंगे लेकिन एक एक मिनिट करके तीन मिनिट कर लिया करें यह देखने में आपको मामूली लगेगी लेकिन करें जरूर मे मेरा कहना मान कर और एक यह ऐसे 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 और यह गौन्सिया आप खाते हैं यह बस एक खुराक रोज खाया करें और एक चमच देशी घी असली मिल जाए तो उसमें मिलाके फिर खालिया करें और खुराक कम कर दें लंबे अरसे तक खाते रही है बिल्कु जड़ से अगर आप उमर दराज हैं तो पांच परसेंट रह जाए तब भी भगवान का शुकर करें कि उसने 45 परसेंट फाइदा दे दिया कभी-कभी हम भगवान का शुकर करने में कुछ चूक जाते हैं और कई काम जो अटक जाते हैं वो भगवान के शुकर से भी पूरे हो जाते ह डिल्ली से ही अगले कॉलर है मता जी स्वागत ऐ आपका जी मैम मम्मय बोल वी यू जी दे मेरि बेटी है मुझफर नगर से आई जो सब्लत माइब उमर कितनी है उमर 55 साल छी कैहमार बना चाहिव पेसाल दिया आपने अरी हमारा कोई नस्खा हमारा कोई मश्वरा उन तक मैं बेटी आई विये तो मैंने बताया है उन्हें कि बैटी बैटे वो ऐसे ऐसे नुक्ष मैंने लिख रख लें आपके गौन सिया वाला नस्खा दीजे हां तो मैं आप सब दवा इंगाना चाहरी हूं हां तो हम यहां पर और नहीं लेते हैं आप हेल्प लाइन नंबर बर फॉन करके मंगा सकते हैं दवा जब भी लें असली लें आपको कुछ फायदा हुआ मेरे किसी मश्वरे से कभी आपने यूज किया मेरा कोई नस्खा हां बहुत आराम मिला ना बहुत पहरी बहुत बढ़िया हां देखो कि है काही मयीने सार शाइशाम मीश्युता दे माथ बढ़िया कि बढ़िया कि बना मान कुछ करभी रगा वह आपने मेरे हजेमदाप सूकर से हैं तो उनके लिए भी मैने नीबू का रिसका अध्रग का अलहषन का और व्हस्तं का वह भी करकतियाता रहा जैती हमस्वरे का हमारे साथ ऐसे ही जूरे रहे हमें ऐसी देवियों की जरूरत है जो खुद फाइदा उठाने पहले और फिर वो किशी को छोड़े नहीं चाहे बेटी की सुस्राल हो चाहे पड़ोसी हो उन सब को फाइदा पहुंचा दे हैं हम यही चाहते हैं हम मस्तकिल आप तो वह छह साथ महीने से देख रहे हैं लेकिन हम हम बहुत दच-बीश साल से यही काम कर रहे हैं कि घर घर एक घरे पहुंच जाए जिससे लोगों को फाइदा हो जाए और यह सब परिशानियां अपने घर में ही सॉल्व हो जाया करें जिसे आप कर लेते हैं तो बहुत अच्छा करें आप ले लीजे नुसका और मैं प्रात्ना भी करूँगा आप भी प्रात्ना करें कि बच्ची की सास को फाइदा हो जाए और यह आपका रिष्टा बहुत अच्छा है वरना जो संदने होती है उनमें तो बड़ी तकरार रहती है लेकिन अगर आप उनसे महबत करती तभी आप इंतजार कर रही है और नुसका वेजेंगे तो संबंद और अच्छे होंगे फाइदा अच्छा हो तो कुछ दूआ आपकी और आपकी संदन की मुझे भी हिस्से में जरूर रखना अगले कॉलर है यूपी से दीपक जी स्वागत है आपका कि दीपक जी स्वागत है जाहिन साइनस की पाइस की इस कराएं पाइस का हमारी जहन में आता है पाइस के रहे हैं आवाज आपकी कहीं अटक करा रही है पाइस का कह रहे हैं तो क्योंकि साइनस का अपरेशन नहीं होता है पाइस का अपरेशन होता है तो दीगिए पाइस ठीक भी हो सकता है खूनी हो या बादी पाइस और यह जो एक दुस्का में बताता हूं सौफ सौट जीरा अजवाइन धनिया मेती का दाना एक बार और बोल देता हूं सौफ सौट जीरा अजवाइन धनिया मेती का दाना छे चीज़ें सौ सो ग्राम ले ले पाउडर बना ले अब इनको खाना कैसे है एक चमच खाईए और दो गिलास पानी में एक चुटकी नमक जैतून असली वाला दो गिलास पानी मिलाकर ये पानी पी लियाकर ये दिन में एक बार जद जद दो बार बस आपकी परिशानी अच्छा होना